बेंगलुरु से एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आ रहा है, जिसने लोगों को सदमे में डाल दिया है। Mahalakshmi नाम की एक महिला की हत्या कर दी गई। महिला का शव कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में एक फ्रिज में उनसठ टुकड़ों में रखा गया। कत्ल का इल्जाम अशरफ नाम के एक शख्स पर लगा है। अब इस मामले में नया मोड़ आ गया है। ऐसी खबरें आ रही हैं कि इस कत्ल में अशरफ नहीं बल्कि कोई और शामिल है, लेकिन कर्नाटक पुलिस ने इस बारे में अभी तक कुछ नहीं कहा है। आपको बता दें, Mahalakshmi की शादी हो चुकी थी और उनके पति का नाम हेमंत था, लेकिन रिपोर्ट्स की माने तो Mahalakshmi अपने पति हेमंत दास से पिछले नौ महीने से अलग रह रही थी। इस मामले में महिला के पति ने बड़ा दावा किया है। हेमंत ने कहा कि उसकी पत्नी अशरफ के साथ रिश्ते में थी। वह अशरफ के साथ ही फ्लैट में रहती थी। वह एक नाई की दुकान पर काम करता है। हेमंत ने आगे दावा किया कि अशरफ उत्तराखंड का रहने वाला है। उनतीस साल की Mahalakshmi एक सेल्स कंपनी में काम करती थी और वह सेल्सवुमन थी। 21 सितंबर को बेंगलुरु के मल्लेश्वरम में एक घर के फ्रिज में उसका शव टुकड़ों में मिला था। दरअसल हुआ यूं कि जिस कमरे में उसका शव था वो करीबन 19 दिन से बंद था। जब कमरे से बदबू आई तो आसपास के लोगों ने घर के मालिक को फोन किया और उसके बाद मृतक महिला की मां को कॉल कर बुलाया और जब गेट खुलवाया तो सभी हैरान रह गए क्योंकि कमरे के चारों ओर खून था। आपको बता दें, बेंगलुरु पुलिस ने Mahalakshmi के पति हेमंत दास और उस हेयर ड्रेसर अशरफ से लंबी पूछताछ की, लेकिन इन दोनों से शुरुआती पूछताछ के बाद पुलिस इस नतीजे पर पहुंची है कि Mahalakshmi के कत्ल में इन दोनों का कोई हाथ नहीं था। इन दोनों के मोबाइल लोकेशन और कॉल डिटेल रिकॉर्ड में भी 2 सितंबर से 19 सितंबर तक ऐसा कुछ नहीं मिला जिनसे इन पर शक किया जा सके। लेकिन इस कहानी का मुख्य संदिग्ध, जिसका नाम मुक्ति बताया जा रहा है, वह अभी भी फरार है। रिपोर्ट्स का दावा है कि Mahalakshmi और मुक्ति एक ही कंपनी में एक साथ में काम करते थे। मुक्ति का फोन बंद है और उसकी तलाश जारी है। उसके फोन को ट्रेस करने से पता चला उसकी आखिरी लोकेशन ओडिशा और पश्चिम बंगाल बॉर्डर की थी। दरअसल मुक्ति ओडिशा का है, लेकिन बेंगलुरु में रहता है। पुलिस लगातार ओडिशा से लेकर पश्चिम बंगाल तक उसकी तलाश कर रही है।